खंड विकास अधिकारी शशी पट्याल ने बैजनात में पदभार संभालने के पश्चा था खंड विकास के तहट सभी 48 पंचायदों के प्रतिनिदियों के साथ बैठक करने के बाद कहा कि उनका लक्षय मन्रेगा में ज़्यादा से ज़्यादा काम करवाना तथा कामों को समय अवधी पर पूरा करवाना है उसके साथ ही पेंडिंग कामों को जल्द पूरा किया बैजनात विकास खंड में बलॉकों में अधिकतर कारेंओं में गती देने के लिए पंचायद प्रतिनिदियों पंचायद सचीवों को निर्देश जारी किये गए हैं उनने कहा कि लोगों के कारें तथा उनकी समस्याओं को देखते हुए सभी पंचायदों के परदानों को निर्देश जारी किये गए हैं और कहा कि परदान पंचायद घर में रोजाना दो घंटे दस से बारा बजे तक पंचायद घरों में बैठें अगर पंचायद घर में परदान बैठा नहीं पाया जाता है तो उसके खिलाफ नियम अनुसार कारवाई की जाएगी उन्होंने कहा कि मनरेगा के काम जल्द पूरे करने वा नए काम प्रतेगवार्ड में शुरू करने के लिए भी कहा जाएगा उन्होंने कहा कि कामों की अब डिले पेमेंट नहीं होगी और जिन कामों में देरी हो रही है उनको तीन मौके दिये जाएगे और चौती बार उन और उनको 120 दिन का रोजगार उपलब्द करवाया जाएगा। उन्होंने बताया कि विकास खंड में 12,774 जॉब कार्ड होल्डरों को काम दिया जाएगा। बैजनात ब्लॉक में प्लानिंग वर्ष 15 वा 16 के 6 काम 16, 17 के 183, 17, 18 वर्ष के 470 काम अधूरे पड़े हैं जिनके लि कनिष्टवा साहिक अभेंता सचिव तकनीकी साहिकों को कहा गया है कि जो भी काम अधूरे और पैंडिंग पड़े हैं उनकी फाइनल पेमेंट की जानी है वा प्लानिंग कामों में साहिक अभेंता फिल्ड में जाए। उन्होंने कहा कि विकासकारियों में अब बिलम नहीं समाज शिक्ष अधिकारी मुख्य से विकाएं व खंड अधिकारी के तहट आने वाले काम समय अबदी पर पूरे किये जाएंगे उन्होंने कहा कि 5 सितंबर को बैठक सभी बिंदूओं पर चर्चा आविश्वास परस्तार पर चर्चा कर आगे की जाएगी पत्रकार वारता के पश्चात उन्होंने विकास खंड के अधिन आने वाले परधानों से बैठक की और उन्हें जरूरी निर्देश भी जारी किये बादचीत करके उसको जल्दी से जल्द जो अब कारवाई करूगा और जो भी लोगों को वेरिवेट देना है वो मैं अपने मंद्रा अधिकारी नागरिक बैए नाज से भी डिसकस करूगा इसके बारे मैं चर्चा करूगा और इसको जल्दी से जल्दी इस चीज को भी मैं डिस्पोज आफ करने का, थेंक यू मैं इस विकास कंड में 16 और 2018 को सुभा जोइन किया मेरा इसमें मुख्या अजेंड़ा मन्रेकडा में लोगों को ज्यादा सी ज्यादा रोमुजार को पुलत करवाना होगा और जो भी विकास कार्या इस विकास में खंड में अधूरे पड़े हैं उनको पूर्ड़ करना होगा और जो प्लानिंग में वर्स जैसे MP-LED है और अपने BKB NYSDP है और भी कोई भी जिस किस प्रकार का हैट है उसको कुछ कार्य पोजू है अवति में पूर्ड करना होगा और जो इस विकास खंड में किसी भी परकार की कोई समस्या है या प्रव्लम है उसको में को पोसिश करूँगा कि मैं उसको जल्दी से जल्दी पूर्ड करूँ क्योंकि मैंने भी इस विकासखंड में पहली बार जॉइन किया और पहले भी जिला कांगडा में मैं अपनी सेवाई दे चुका हूं और इसमें मेरा जो जिला कांगडा में मैंने सेवा दी है उसमें मेरा विकासखंड कांगडा मैं चार साल में अपनी सेवा दी है उसमें भी म मेरी ये पूरल कोसिश रहेगी कि बैजनाथ ब्लॉग को मैं मैक्सिमाम उपलब दियां करवाओं और लोगों को मैक्सिमाम रोज़गार देशकों थैंक्यू जन्दू